मैं जहावी जाता हूँ कहता हूँ प्रेस के हमारे मित्रों मगर मित्रों का काम नहीं करते ये लोग हमारा छोड़ो हमारा छोड़ो जनता जनता के मित्रों का काम नहीं करते ये क्योंकि अगर आपके मित्र होते तो आपको देश की सच्चाई दिखाते बेरोजगारी के बारे में बताते मेंगाई के बारे में बताते मगर नहीं ये तो आपको चीता के बारे में बताते हैं देखो देखो अफरीका से चार चीता आए है देखो जंगल में घूम रहे हैं देखो ये भी सवाल पूछा कि क्या चीता हिरन को मारेगा या नहीं मतलब अफरिका का चीता हिंदुस्तान में आकर हिरन को मानना भूल जाएगा तो तो मित्र तो है नहीं अच्छा मीडिया बात नहीं उठाती जनता की तो हमने सोचा पार्लमंट में भाषण करो demonetization नोटबंदी के बारे में बाषण करने की कोशिश की गलत GST के बारे में बोलने की कोशिश की जो हम जमीन अधिकरन कानून लाएते जब नरेंद मोदी जीन ने उसको रद करने की कोशिश की हमने पार्लमंट हाउस में बोलने की कोशिश की वहाँ पे माइक आफ कर देते हैं देखो ऐसे तो एक तरफ मीडिया बात नहीं उठाती दूसरे तरफ माइक आफ कर देते हैं तो हमने सोचा चलो जनता के साथ कन्या कुमारी से कश्मीर चल कर जनता से बातचीत करें जनता की आवाज सुनें और जनता के दिल में जो है वो रखें तीन हजार किलोमेटर हो गए कन्या कुमारी से शुरू किया कम नहीं होता भाईयों और बेहनों आप ये मत सोचो कि तीन हजार किलोमेटर कम होता है कम नहीं होता है 110 दिन हो गए मगर अजीब सी बात है ठकान नहीं है आप देखिये मेरा चेहरा देखिये कोई ठकान नहीं है लोग पूछे टी-शर्ट में कैसे चल रहे हो ना ठकान है ना ठड़ लग रही है मुझे अब मैं क्या बोलूँ अच्छा जो प्रेस वाले हैं एक बात देखो मेरे साथ एक बात देखो इनके बारे में देखो एक बात ठेर जाओ भी या एक बात देखो प्रेस वालों की मैं यात्रा में चल रहा हूँ मैं टी-शर्ट में हूँ मेरे साथ किसान के गरीब बच्चे जलते हैं वो फटी शर्ट में होते हैं उनकी पूरी टी शर्ट भी नहीं होती मगर इन मीडिया वालों मैंसे एक भी यह नहीं कहता भाया हिंदुस्तान में किसान का बेटा बिना टीश बिना बिना स्वेटर के क्यों गूम रहा है यह सवाल नहीं पूछेंगे यह कभी नहीं कहेंगे भईया यह मजदूर है यह टीश बिना जैकेट बिना क्यों गूम रहा है यह सवाल कभी नहीं पूछेंगे यह सच्चा सवाल है मेरे टीश बाला सच्चा सवाल नहीं है सच्चा सवाल यह है कि हिंदुस्तान के बच्चे हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर टी-शर्ट में सर्दी में क्यों गूम रहे हैं ये सवाल है मगर ये कभी नहीं पूछेंगे क्योंकि बाईयों और बेनों ये आपके नहीं है ये जैसे गोड़ा होता है ना गोड़ा देखा अपने शादी का गोड़ा होता है उसमें लगाम होती है ना उसको लगाम को टाइट करो एकदम रुख जाता है वैसे इनकी लगाम है लगाम लगे है प्रसवालों पर जैसे ये दोड़ने के कोशिश करते हैं जैसे दोड़ने के को सच्चाई बोलना चाहते हैं मगर हमें हमारे मालिक बोलने नहीं देते हैं Mैं कBei Crispy कहता हूं भाय डरो मत बोल दोbut कहते हैं के नोकरी भी तो करनी है हमें Secret कि अगर हम ने सच्चाई बोल दी मोकरी से निकाल देंगे किसी और को डाल देंगे वो जुट बोलेगा बाईयों और बेहनों, बीजेपी की पॉलिसी हिंदुस्तान के युवाओं को, किसानों को, मजदूरों को डराने की पॉलिसी है। युवा को डराओ, और उसके डर को नफरत में बदल दू। डरो मत। यह भाईया, यह बात समझ लो, यह आपने बोला डायलोग यह मेरा डायलोग नहीं है। यह शिप जी का डायलोग है। यह डायलोग डरो मत। यह हमारा धर्म है। अब देखिए, यह करोडों रुपए का, लाकों करोडों रुपए का अरब पतियों का करजा माफ कर देंगे। लाकों करोडों रुपए एक मिनट में माफ कर देंगे। और किसान भूका मर जाए, उसका करजा यह माफ नहीं कर सकते। आप यूपी के बाकि हिंदुस्तान के किसान हमारे पास आये थे, यूपी की सरकार थी। आपने कहा हमारा करोडों रुपए, बहत्तर हजार करोडों रुपए माफ कर दिया था। मजदूरों के लिए, गरीबों के लिए मनरेगा, बोजन का अधिकार, किसानों के लिए कर्जा माफ तो हम डर को मिटाने की राजनेती करते हैं। क्योंकि हम जानते हैं, अगर ये देश डर जाएगा, इस देश का फाइदा नहीं होगा। अगर नफरत फैल जाएगी, इस देश का फाइदा नहीं होगा। भाई और बेनों दो और मुद्धे हैं यात्रा के। एक है महंगाई, और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री जी आते थे, जब UPA की सरकारती कहते थे, ग्यास सिलिंडर 400 रुपे का हो गया है। 400 रुपे का गयास सिलिंडर हो गया है, भाई यो बेनों आज कितने का है। मगर आज प्रधानमंत्री नहीं आते, आज आकर नहीं कहते कि भाई या 1100 का हो गया। अच्छा एक और सवाल है भाईया, ये जो 1100 रुपे का फर्क है, ये किसके जेब में जा रहा है? ये किसी ना किसी के जेब में तो जा रहा है ना? मतलब ये आसमान में तो नहीं गायब हो रहा? तो याद रखिए, ये नरेंद्र मोधीची के जो खास मित्र है, तीन-चार खास मित्र है, ये जो आपके गया सिलिंडर का पैसा आपके जेब में से निकाला जा रहा है, उनके जेब में डार जा रहा है। अच्छा भाई और बहनों पैट्रोल का क्या दाम हुआ करता था यूपिये के समय? साट रुपे आज क्या है? तो ये भी याद रखिए, ये जो चालिस रुपिया, साट रुपिया जो है, जो आपके जेब में से निकाला जा रहा है, ये भी उनके दो-तीन मित्रों के जेब में जा रहा है, तो हमारा दूसरा मुद्ध महेंगाई और तीसरा मुद्ध सबसे बड़ा मुद्ध जो देश में नोट बंदी, गलत GST के कारण बेरोजगारी फैलिये, आज तीन हजार किलोमेटर में, तीन हजार किलोमेटर में, हर स्टेट में मुझे युवा मिलते हैं, म अक्टर बनने के लिए पढ़ाई की, आए इसके लिए त्यारी की, और फिर मैं पूछता हूं भई आप करते क्या हो, कहते हैं राहूल जी, शर्मा के कहते हैं राहूल जी हम तो मजदूरी करते हैं, कोई कहते हैं, कोई कहते हैं भईया, कोई कहते हैं मजदूरी करते हैं, को एक रास्ता था युवाओं के लिए अगनी वीर वला उसमें क्या था सुबह युवा उठते थे, चार बजे उठते थे दौरते थे, यूपी में आपको हर सड़क पे दिखेंगे देश की रक्षा करने के लिए दौरते थे और सपना था, एक दिन बौर्डर पे जाके बौर्डर पे जाके देश की रक्षा करेंगे, तिरंग्या की रक्षा करेंगे सपना था युवा 15 साल सेना में सेवा कर सकता था उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी नरेंदर मोधीजी ने कहा नहीं भाई ये 15 साल वाली बाद छोड़ो पेंशन वाली बाद छोड़ो ऐसे करते हैं 6 महीने ट्रेनिंग करो बंदूख पकड़ो 4 साल रहो फिर जूता मार के बाहर निकाल देंगे और उसके बाहर बेरोजगार हो जाओ नया हिंदुस्तान और जब युवाओं ने कहा कि हमें ये अच्छा नहीं लगा और जब युवा सड़क पे उत्रे नरेंद्र मोधी जी ने क्या किया उन्होंने उनसे कहा कि अगर तुमारी फोटो ले ली गई सड़क पे तो तुम्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तो देखिए दूसरा रास्तर का यात्र का रास्ता चेल रेलवेस का रास्ता उसको भी एक के बाद एक एक के बाद एक एक बाद एक बेच रहे है उन्हीं तीन चार लोगों बेच रहे है एरपोर्ट भी उनको दिये जा रहे है पॉर्ट भी उनको दिये जा रहे है रेलवेस भी उनको दी जाएगी L.I.C. भी उने के हाथ जाएगी B.H.L. B.H.E.L.H.L. सब उनके हाथ जाएगा और हिंदुस्तान के युवाबे रोजगार होंगे ये है नरेंदर मोदी इंदुस्तान इसके हम किलाफ हैं और इसलिए हमने यहात्रा शुरू किया और हम इसलिए नहीं तक है क्युकि आपने अपनी पूरी शक्ति अपना पूरा प्यार इसी यात्रा को दिया है और लाकों लोग हमारे साथ कड़े हुए हर जात के लोग, हर धर्म के लोग तो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने इतना प्यार इतना प्यार और इतनी शक्ति आपने हमें दी इसके लिए मैं बहुत अबारी हूँ पूरी जिंदगी याद रखूंगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैन